नमस्कार, मैं हूं अक्षय आनंद, स्वागत है आपका LiveCities पर। एनडीए की लहर जिस तरह बिहार में चली उसका परिणाम यह हुआ कि 40 में से उनतालीस सीटें एनडीए के खाते में आई। कई सीटों पर अच्छे मार्जिन से एनडीए ने जीत हासिल की, लेकिन Jhanjharpur लोकसभा का हाल कुछ ऐसा रहा कि उसके एक विधानसभा क्षेत्र में जीते हुए विधायक की पार्टी एक बूथ पर सबसे कम मत लेकर आते हैं। जी हाँ, दरअसल मामला Jhanjharpur लोकसभा का है, जिसके फुलपरास विधानसभा में विधायक गुलजार देवी का यह विधानसभा है और वहां पर जदयू को, वहां बूथ नंबर 16 पर जदयू को महज 14 वोट्स मिले हैं। इस बात की शिकायत धोंडरडीहा प्रखंड अध्यक्ष धर्मेंद्र कुमार मंडल ने सीएम Nitish Kumar से की है और एक पत्र लिखा है जिसमें उन्होंने जिक्र किया है कि फुलपरास विधानसभा क्षेत्र जिसकी विधायक गुलजार देवी हैं, जदयू से हैं, वहीं बूथ नंबर 16 पर हाल ऐसा हुआ कि देवेंद्र प्रसाद यादव जो एक अलग पार्टी से तीसरे कैंडिडेट थे, उन्हें पाँच सौ सैंतीस मत मिल गई। वहीं जो जदयू के कैंडिडेट थे Rampreet Mandal, उन्हें महज 14 वोट्स और Gulab Yadav को चौहत्तर वोट। Gulab Yadav महागठबंधन के कैंडिडेट थे। इस बात का जिक्र करते हुए उन्होंने लिखा है कि अगर हालात ऐसे रहे तो आने वाले विधानसभा में यह एक चिंता का सबब बन सकता है। हम आपको बता दें कि देवनाथ यादव जो पूर्व विधायक हैं और गुलजार देवी के पति हैं, उनके कहीं ना कहीं रिश्ते देवेंद्र प्रसाद यादव से बतलाए जाते हैं और अब धर्मेंद्र कुमार मंडल ने इस बात की शिकायत करते हुए यह लिखा है कि कार्यकर्ताओं ने और जो विधायक हैं उन्होंने इस तरह से प्रचार नहीं किया कि वोट अच्छे आए और हालात ऐसे हुए कि जदयू को महज चौदह मत आए हैं, तब जब वहां पर जदयू की ही विधायक गुलजार देवी काबिज है। आगे आने वाले विधानसभा चुनावों का जिक्र करते हुए भी उन्होंने मुश्किल उत्पन्न होने की बातें कही हैं। तो Jhanjharpur की सीट पर Rampreet Mandal जीते तो छह लाख से अधिक वोट भी हासिल हुए। दूसरे उम्मीदवार Gulab Yadav जो महागठबंधन के कैंडिडेट थे, उन्हें दो लाख उन्यासी हजार लगभग वोट प्राप्त हुए। देवेंद्र प्रसाद यादव तीसरे स्थान पर रहे, महज पच्चीस हजार वोट ही उन्हें हासिल हुए। मगर अब ये विवाद का विषय इसलिए बन गया है क्योंकि बूथ नंबर 16 जो फुलपरास विधानसभा का है, वहां पर JDU को महज चौदह वोट्स मिले हैं, जो कि सबसे कम है। और अब इस बात की शिकायत धर्मेंद्र कुमार मंडल ने सीएम Nitish Kumar से की है। आगे देखना है कि इस पर क्या कुछ एक्शन लिए जाते हैं। विधानसभा चुनावों को लेकर के परेशानी होने की भी बात की जिक्र की है। आप Live Cities के साथ बने रहे, हर खबर हर अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचाएंगे हम। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा दें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।